रोड़ा और इस टाइम की सबसे बड़ी खबर है चुनाव हो रहे थे चंडीगड मेर इलेक्शन था आज MCD मेर इलेक्शन था और बड़ी अपडेट ये है कि BJP के मनोहर सोनकर को मेर बना दिया गया है घोशित कर दिया गया है उन्हें 16 वोट मिले हैं मनोहर सोनकर चंडीगड के मेर चुनलिये गए हैं आज ही इलेक्शन थे 35 सीटों पर ये चुनाव हुआ था और BJP के मनोहर सोनकर को मेर घोशित कर दिया गया है ये आप सामने वीजुल्स देख रहे हैं मनोहर सोनकर को जो बनाया गया है पार्शल लेकिन विपक्ष इस पर पूरा हंगामा कर रहा है कॉंग्रेस और आप ने गटबंदन किया था आपको बताएं ये इसलिए बहुत एहम थे क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव सर पर हैं और जैसे कॉंग्रेस और आप BJP को मिलकर हराना चाह रही थी और जिसके चलते कॉंग्रेस और आपने गटबंदन तक किया था पंजाब में जो स्थीती साफ रही है कि कॉंग्रेस और आप एक दूसरे से खिलाफ रहे हैं एक दूसरे के खिलाफ बगावती सुर वो छेड़ रहे हैं लेकिन मेयर इलेक्शन के लिए दोनों का गटबंद हुआ था फिर भी बीजेपी के पारशद को मेर चुन लिया गया है आपको बताए मनोहर सोनकर को मेर घोशित कर दिया गया इसको पर अपडेट देने के लिए हमारी रिपोर्टर अमन प्रीत को और हमारे साथ जुड़ी है अमन प्रीत क्या अपडेट है देखει आपको बताना चाहेंगे कियरी जए सारीके कि आज छो मेर छुनाव हुएा है पहली बार इतिहास में हुआ है इसारीके कि मेर चुनाव में कि इतना हंदामा भरा रहा हा हाई कोट का रूटिया जैसे ही परोसेस शुरू होता है पहले समझाया जाता है उसके बात कहा लेकिन जब वोटिंग हतम होती है जब काउंटिंग शुरू होने लगती है तो कॉंग्रेस की गुर्वक श्रावत और भाजपा के जो थे मनोज जो जोशी है वो आपसे भड़ पड़ते हैं उनका सरफ एक मांगती कॉंग्रेस की और आमादी पार्टी की कि जो भी ऑफिसर है कि जो भी काउंटिंग होएगी वो ऑफिसर के सामने होने चाहिए दोनों ही पार्टी के लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो काउंटिंग की गई वो प्रिसीदिंग ऑफिसर की तरफ से अपने आप पटाफट की गई ना तो जो ऑफिसर लगाये गए थे ना उनको वह है दिखाया गया वकाइदा उनको भाइदा एका जाता है उसके बार जो ओ फोने वह भी पार हिका जाता है और जीदुन चाहिए कि लिए कि हो उनमें से एक काउंसलर ने तो ये तक इज़ाम लगाया कि प्रसीदिंग ऑफिसर के उपर इतना प्रेशर ता भाजबागा कि उसके हाथ तर काम रहे थे कि कहीं वो किस तरीके से और सब्सक्राइब बड़ी बात है उन्होंने ये भी एनाउंस कर दे कि हम हाई कोड का रोख कर इसके बिना ओफिसर को दिखाए इन्होंने उसके इसका इनाउंत कर दिया चक्ति ऐसा कभी नहीं होता था इस समय भी कीतिया आपको बताना चाहिए कि जो है वो अभी आंसे आफिस के बाहर हो रहा है आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस के जो कांसलर्स है वो कह रहे हैं य लगातार हंगामा इस समय भी जारी है मेर की सीच पर इसको बिठा दिया गया है जो मनोच जो मेर चुने गए है भाजपा के और वही कॉंगरस और अमादी पार्टी का आप कहना है कि इसको लेके वो हाई कोर का रोख करेंगे पूरे जो प्रोसीडिंग होई है जो जो वोट जली है मुझकी भी मांग करेंगे कि प्रोसीडिंग ऑफिसर्स ने बिन ऑफिसर्स के बिठाय कैसे जो है काउंटिंग कर दी जो इनोंने हमारी वोट इंवाली